तो दस लेटर आज का ये वीडियो इस गेम का आखरी गेमपले होने वाला है क्यों क्योंकि ये लास्ट मिसन है भई अब ये हमको कैसे मालूम देखो साथ आठ बार ओल्रेडी खेल चुके हैं परफेक्ट गेमपले के चक्कर में तो मालूम तो चल नहीं था तो देरी किस बात के भई स्टार्ट करते हैं इस गेम का फाइनल मिसन या फिर कहें पार्ट सिक्स ओल्राइट तो कंटिनु करते हैं इस गेम को और हम लोग हार्ड में ही खेल रहे हैं सुरू से ओके इसमें कोई भी सौकिंग बात नहीं है हम तो भई पहले से प्रेडिट कर चुके थे कि यही भिलेन होगा ओके मारने होला भी यही लंगडू जे कप होगा यह नहीं मालूम था ओके तो हमें हमारे फादर के खुनी का पता चल गया है मार्क स्लेटर के फादर के खुनी का पता चल गया है कर वही लोग पंद देनत और जाया के गवड़ एड़ना का यही लाया गऴनी की लग़ने लादर अवही लादर का एवड़ने माली से यह नहीं ही लादर औल कियो 70 को झूल след हूई अे नचह आगल रखे जडूब एीडरों वहां वहां पिर्खब की आगी एक मेर, वहां आप एक रप इस्ट जब तब रखे बाप वहां पर इस को ऑन वेले में सहांवे शाग उत 높वा कि यगि वहां य related ठीक है तो जैकब इससे डील करने कोसिस किया बट ये अंसक्सेस्फुल हुआ और ये रहा हमारा मार्क स्लेटर जो बिली कि हां आया है तो ये पैसे के बिना तु कुछ करने वाला है नहीं ये लो बई इतना में हो जाना चाहिए there's something else I need explosives seriously you lost your mind नहीं हमें explosive चाहिए तो चाहिए okay इस बार हमारे पास pistol के अलावा explosive भी है with detonator but the problem is इससे हमें सिर्फ एक ही जगा यूज करना है ठीक है तो लास्ट मिसन होने कारण इस बार हमारे बहुत से टार्गेट है जिने हमें खतम करना है और हमारे इस मिसन का नाम है विंडिक्ट होटेल और यह van तो भई सुरू से लेके लास्ट तक पीछा ही नहीं छोड़ा है तो बातें नहीं करना है इसके बार है छोड़ो और हाँ एक बात और सुरू से लास्ट तक हमने कट्सीन को मेंटेंड रखा है तो इस बार भी कट्सीन को हम लोग स्किप नहीं करेंगे इसको जैसा है वैसे ही चलने देंगे इस बार हमारे बहुत से टार्गेट है जैसा कि आप देख सकते हो हमको चुप रहना चाहिए हो भी गया ओके सारे टार्गेट को खतम करने के साथ ही साथ हमें डी पेन डिवाइस भी रिट्रीप करना है और जैकब को भी फाइंड आउट करना है कि वो कहां पे है जिसे बंदी बना के रखा गया है ठीक है तो गेम को रिए स्टार्ट करते हैं कि और अभी हमारा पहला काम है कि हमें एक वजद महीला से मिलना है जो हमें मजे दिलाने के लिए अपना रूम इंवाइट करती है इसलिए अपना की कार्ट छोड़ जाती है जो धर्ट फ्लोर में यूज होगा और वो ओल्ड लेडी हमें मिलेगी हो गया उसे जो कहना होगा वो हमें सुनने की जरूत नहीं है, वो हमारे लिए की कार्ड वहाँ पर छोड़ देगी, पस, तब तक हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बेस्मेंट वाले एरिया में जाते हैं, और एक जेनिटर ये रहा, इसे हम लोग खतम कर देंगे, हमें इनके कप्रों की जरूत है, और की क भी, इसकी बोड़ी को हम लोग यहां पर थोड़ा सा जल्दी भई, ओके, इसकी बोड़ी को हमने छुपा दिया है, और बेस्मेंट जो है ये टू है, और ये है बी वन, यानि बेस्मेंट वन, जेनिटर के कप्रों के थरू हम लोग यहां से अंदर घुस पाएंगे, और य ये डॉकुमेंट, डॉकुमेंट में क्या है, वाटर कंट्रोल रूम का एक्सेस कोल, जिसे हम लोग अपने टार्गेट के लिए यूज करेंगे, जो इसी बेस्मेंट में है, इसी फ्लोर में है, और वो सिसेलानों का बेटा है, फिलाल वो चिट चैट करने में बीजी है, ज अब हमारी और आगे बढ़ रहा है लेकिन प्रॉब्लम यह उसके साथ उसका गार्ड भी पीछे पीछे आरहा है औक ठीक है यह हमारा टारगेट है इसे हमें खतम करना है यह यहां पे शावर लेगा और इसके साथ यह बोडी गार्ड भी है और एक प्रोब्लम और भी है कि साथ में कहा गई ओके ये भी आ रही है इस रूम में ठीक है ये गाड तो चला गया तेकिन हम लोग अभी इसे किल नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये भी इस वास रूम में आ रही है आज चुकी है और हमें अब इसके जाने का वेट करना है उसी के बाद हम लोग अपने टार्गेट वो खतम कर पाएंगे ठीक है इसे जानने देते हैं और ठीक है ये टार्गेट भी खतम और इसकी डेड बोड़ी को भी हम लोग छुपा दें क्योंकि इस जगापे बहुत सारे लोग आना जाना करेंगे ही करते रहेते हैं अल्राइट तो बेस्मेंट वन का काम खतम हो चुका है अब हम लोग फर्ष्ट फ्लोर जाएंगे जहां में हमने उस ओल्ड लेडी से वारतलाब की थी वारतलाब तो नहीं बात्चीत तो नहीं लेकिन हाँ इंट्रेक्ट जरूर किये थे अब तक में वो डेफिनिटली हमारे लिए अपने रूम का की कार्ड छोड़ चुकी होगी ठीक है तो यह रहा फ्लोर वन और कहां पर हमने ओके ठीक है यह रहा की कार्ड रूम नमबर 308 का जल्दी पहुँचने के लिए हम लोग लिफ्ट यूज करेंगो वैसे तो फ्लोर 2 और 3 का लिफ्ट खराब है तो यह एलिवेटर हमें 4th फ्लोर पहुँचाएगी लेकिन हमारा जो next target है वो floor number 3 में है जिस floor का हमने अभी कीकाड भी लिया है तो हम लोग floor number 3 पहुँच भी के है और कीकाड के तुरू हम लोग यह सामने वला जो entrance है इसको हम लोग पार कर सकते है हमारा room और यह सामने जो दिख रहा है हमारा next target का room बिल्कुल अगल बगल है तो हम लोग यहां से इस scene के थुरू हम लोग उस बगल वाले room तक पहुंच सकते हैं जहां हमारा next target है जिसका नाम अल अजीज है oil का business था bankrupt हो गया तो वो deep end device करिबने आया है ओके तो वो bathroom में है अभी ठीक है तो अल अजीज खतम हो गया है और उसकी date body को छुपाने का जरूत नहीं है अंदर कोई नहीं आने वाला और यहां से हमने ले लिया है launch pass डियाईपी launch pass अब इसका काम क्या है ठीक है फिलाल हम लोग अभी अपने अगले target के लिए floor number 4 जाएंगे जहां में हमारे बहुत से target है जो meeting कर रहे है या फिर meeting में है येस गाईज आप लोग समझी गए हो कि वहां में हमें explosive यूज करना है तो fourth floor के इंटर करने वाले area में metal detector लगा हुआ है so that's why हमें अपने weapon explosive को drop करना होगा नहीं तो हम लोग पकड़े जाएंगे तो launch pass के थुरू हम लोग यह रहा हमारा target होज से अपना सामान को बिना चेक करवा है launch में रखवा सकते हैं और हम लोग inter भी कर गए metal detector से so हमारे पास अभी कोई weapon नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे यहां में चारा देंगे I mean distraction करेंगे ताकि एक waiter यहां चेक करने के लिए आएगा ठीक है वो आही रहा है हमें इनके कपड़ों की जरुवत है क्योंकि जहां में meeting चल रहा है जहां में हमारे बहुत से target है वहां inter करने के लिए सिर्फ waiter allowed है outsiders में से ठीक है यह खतम अब इसके कपड़े को हम लोग जल्दी से पहन लेते हैं और कोई map में आ रहा है अंदर मैं बाहर आ रहा है यह नहीं देखने हो ठीक है हम लोग जल्दी से आगे बढ़ते है waiter के कपड़ों के कारण हम लोग यहां से अंदर घुष सकते हैं ठीक है तो अंदर घुषते साथ हम लोग दो तीन काम कर लेते हैं एक तो हमारा यहां weapon है ठीक है इसको बात में लेंगे पहले हम लोग यहां से surveillance camera को खराब कर देंगे और दूसरा metal detector को off कर देते हैं weapon हमने ले लिया है जिसमें से एक explosive भी है और वो explosive हम लोग यहां पर use करेंगे यह सारे के सारे हमारे target है जो अंदर में news देख रहे हैं ओक तो एक और target जो godfather है वो नीचे वाला floor गया है जहां हमें deep end device रखा हुआ है तो पहुँच गए हम लोग यहां पर और यह area restricted है तो हमें कुछ जादा ही सावधानी बरतनी होगी ठीक है हमें बाकी लोगों का जाने का wait करना होगा दो guard यहां पर तैनात रहते हैं जिससे हमें बचते हुए निकलना है deep end device भी लेना है और साथी साथ हमारा जो target है उसे भी खतम करना है ओके तो एक guard हमारे एकदम सामने है जो दूसरी और मोक क्या हुआ है और दूसरा जो guard है वो ठीक है यह रहा अब बड़ी ही सावधानी से हमें अंदर घुसना है बिना आवाज किये और जल्दी से हमारे इस guard father को खतम कर देते हैं ओके तो बाकी जो दो guard है वो दो बारा से अब अंदर आ रहे हैं तो हम लोग ज़्यादा कुछ कर तो नहीं सकते हैं फिलाल इस dead body को यहाँ पर रख सकते हैं हम लोग यहाँ कोई आने वाला है नहीं तो यहीं हम लोग छोड़ देते हैं इसको और कहां गया ठीक है अब इन दो guard का हमें जाने का वेट करना है इन दिन वो सामने रखे laptop से हमें key code निकालना है जो deep end device के locker का code है ठीक है यह call करने के लिए हाथ उठा या नहीं ठीक है इसके जाने जल्दी से यह code का हम लोग तोड़ते हैं आमीं खोलते हैं ठीक है deep end device हमने ले लिया है अब हम लोग जल्दी से वहां जाते हैं जहां पे हमने वो explosive C4 रखा था अब उन लोगों का खतम होने का type आ गया है ओके तो पहले हम लोग detonator ले ले लेते हैं ताकि वो bum हम लोग फोड़ सकें ठीक है भै यह सारे लोग खतम हो गए हैं और वो जो class वाला room है वो sound fruit के साथ ही साथ बहुत ही जादा मजबूत class है जिस कारण वो explosive को झेल पाया है इट मींस किसी को पता ही नहीं चला की क्या हुआ ओके लिफ्ट लेना ही बिटर है क्योंकि हमें सबसे नीचे जाना है क्योंकि अभी हमारे पास सिर्फ एक ही काम रहे गया है वो है जेकप से मिलना जो hostage है सबसे नीचे वाले area यानि basement 2 में ये काम हम लोग शुरुवात में कर सकते थे जब हम लोग basement 2 तक पहुँचे थे लेकिन हमको लगा कि जेकप से last में मिलना ज्यादा बिटर है ठीक है तो janitor से हमने कपड़े के साथ साथ एक key भी लिया था और वो key हम लोग यहाँ use करेंगे ठीक है और यहाँ से हम लोग होगे चुपके से अंदर जाएंगे हम लोग पहुंच चुके है रिस्टिक्टिट एरिया और आगे बढ़ने के लिए हमें यूनिफॉर्म की जरुवत है तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे डिस्ट्रेक्शन करेंगे चारा देंगे लेकिन इस चकर में दो लोग आते हैं यानि कि हमें डेफिनेटली एक का जाने का वेट करना होगा ठीक है यह दूसरा वाला जा रहा है यानि कि इससे जाने दो जाने दो एंड ठीक है इसे खतम कर देते हैं हम लोग और इसके कपड़ों को हम लोग ले लेते हैं और इसकी डेड बोडी डेड बोडी को हम लोग यहाँ छोड़ सकते हैं क्या नहीं चुपाना ही बेटर है ठीक है तो अब हम लोग जेकब से इजीली मिल सकते हैं यहां से हम लोग आराम से अंदर गुश सकते हैं और जी एकारिक सब्सक्राइब जी ऐस ये जिए जार झाल वीद करा दित कर दो कि ए दुटाओर दो परा सब अगी है एक दो अवरा चाशो है वीद की पीदी एक पादर के आपल कि तूट रखने लिए एक लादर उब को एक दो के दॉट। आस अपना रखगा तो Jacob हमें मारने के लिए कह रहा है तो नहीं हम लोग इसको नहीं मारेंगे हम नहीं चाहते हैं कि जो हमारा हाईस्ट रेटिंग है इस टिल्ट मास्टर वो हमको ना मिले इसलिए इसलिए इसको छोड़ के ही हम लोग आगे बढ़ेंगे और हाँ इस गेम की स्टोरी का इंट्रेस्टिंग बात हम बता देते हैं कि जब जेकब इसके पिता को सूट कर रहा था और वो भी तीन बार उसने गोली चलाई थी ठीक है तब मार्क का पडोसी ही था जिसने फोटोग्राफ ले लिया था यानि की एविडेंस और जेकब ने उसे घूस दे के चुप करा दिया और जब मामला ठंडा हो गया माहिने बाद उस पडोसी को भी मार दिया गया और सारे फोटो एविडेंस भी मिटा दिये गया ऐसा हुआ था बाइद हुए इस मिशन के सुरुवात में ही लेकिन उस पडोसी ने उस फोटोग्राफ का बैक अप बना के रखा था जो टेविड बीटमेंड को मिल गया जिसे हम लोग पिछले एपिसोड में मिले थे और इसी कहानी के साथ इस मिशन का दियेंड होता है अचीव और के चलो भई मार दिये और हमें मिला है अचीवमेंट यू आस्ट फोर इट ज्यादा कुछ बड़ा चेंजेस तो हुआ नहीं बस हमें हमारे सारे अचीवमेंट मिल चुके हैं और यह है फाइनल कट्सीन Hey everyone, welcome to BTT News, I'm David Hoffman. The top news of the day. There has been a major breakthrough in the D-Pain case. Police announced that they have found the leaders of the Chikianellos crime family dead two hours ago in the Vindict Hotel. All evidence points to the Chikianellos being the ones behind D-Pain all along. Police say they have no clue who killed these mobsters and no eyewitnesses to the case. According to the DEA, D-Pain was produced with one very high-tech device. That device is nowhere to be found. The DEA believes this device to be worth at least millions of dollars. Is this the end of D-Pain or will D-Pain continue to spread? The answer is we just don't know yet. David Hoffman, BTT News. Okay, यह smile कर रहा था. यह तो भई पता ही नहीं चला. और कर भी क्या सकते हैं, Indie Game है. So, guys, that is it. Game को हमने पूरी तरह से complete कर दिया है. By the way, यह soundtrack काफी अच्छा. यह सुरू में बजना चाहिए था. खेर, gameplay आप लोगों का अच्छा लगा, यह series आप लोगों का अच्छी लगी, तो please hit the like button. और अगर आप लोगों को अच्छा नहीं लगा तो भई, वो भी आप लोग कर सकते हो. कोई rock talk नहीं है. Actually, इसमें मेरा भी फायदा है. जितना हो सके, इस चीज में हम improvement और कर पाएंगे. So, मिलते हैं आप लोगों से another किसी gameplay में. तब तक के लिए, tata, bye bye and thank you for watching. कर दो